Hello everyone, यहाँ पर एक कमेंट आया, can you please analyse Kabra extrusion technique. इनका नाम है मोहम्मद नईम। तो मोहम्मद नईम सर हमारे बहुत पुराने एज एन चैनल के सब्सक्राइबर भी हैं, तो इसका एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हो Kabra Extrusion में completely stock drop down momentum के साथ नीचे की दिशा ही पकड़े हुए हैं। वजह क्या है कि स्टॉक के नतीजे थोड़े अनइवन हैंगे, इसी वजह से। और जब नतीजे अनइवन रहते हैं तो स्टॉक ऐसे ही ड्रॉप डाउन मोमेंटम पकड़ता है। नो डाउट कंपनी ठीक है, यहाँ डिविडेंड भी दे रही है थ्री पॉइंट फिफ्टी रुपीज़ का, बट स्टिल कहीं ना कहीं इन्वेस्टर्स उतने अट्रैक्टेड नहीं है। वॉल्यूम भी देखें तो वॉल्यूम भी स्टॉक में उतने रहते नहीं है। अब यहाँ पे देखें तो स्टॉक में पहली बात तो आपको एक बता दूं कि कल स्टॉक के नतीजे हैं ट्वेंटी फिफ्थ जन, तो फिलहाल कोई बाइंग एंड सेलिंग मत करिएगा, क्योंकि ट्वेंटी फिफ्थ जन कल स्टॉक मूडी रह सकता है और किसी के हिसाब से नहीं चलेगा। मार्केट को पसंद आएंगे अगर नतीजे तो अच्छा चल सकता है, नतीजे अगर बिगड़ते हैं, नो डाउट नतीजे अच्छे रहे और अगर फिर भी कहीं ना कहीं मार्केट को पसंद नहीं आए तो स्टॉक गिर सकता है। तो यहाँ पे देखें तो स्टॉक में जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनते हुए नजर आ रहा है कुछ दिनों से, वो ये वाला है। यहाँ पे स्ट्रॉन्ग इसके नीचे जाने से कहीं ना कहीं लौट जाता है, तो रिवर्सल यहीं से बन रहे हैं हमेशा अपने। और इसके नीचे स्टॉक नहीं गया है काफ़ी लंबे समय से, तो आप देखें फोर हंड्रेड का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनते हुए नजर आ रहा है स्टॉक में। पहले भी इसी लेवल के आसपास काफ़ी सपोर्ट बनते हुए नजर आए, यहाँ भी स्टॉक ने सपोर्ट लिया और चैनल में चल ही रहा है स्टॉक। आप देखें अगर तो यहाँ पे स्टॉक चैनल की फॉर्मेशन बनाए हुए, नीचे एक्यूमुलेशन, ऊपर रिटर्न्स बुक। तो चैनल ठीक है, चैनल अभी टूटा नहीं है, कहीं अनइवननेस नहीं आई है चैनल में, तो चार्ट हेल्दी चार्ट है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। बस नतीजे थोड़े अनइवन है, इसीलिए स्टॉक कहीं ना कहीं नीचे की दिशा ज़्यादा पकड़ता है। एक नज़र यहाँ नतीजों पर भी डाल लेते हैं। जो पुराने नतीजे हैं अगर आप इसमें देखें तो सितंबर क्वार्टर का जैसे प्रॉफिट देखें तो यहाँ फाइव पॉइंट सेवन ज़ीरो, जून का सिमिलर था बट मार्च में ज़्यादा था, तो यहाँ पे इसी वजह से ये नतीजे थोड़े अनइवन हैंगे। यहाँ पे देखें फिर प्रॉफिट कम हो गया, फिर बढ़ गया, तो फिर वह यहाँ पे बढ़ा हुआ था, नेक्स्ट काफ़ी कम हुआ। इसी वजह से मैं बोल रहा हूँ कि नतीजे बिगड़े हुए हैं, इसीलिए चार्ट में अनइवन है। क्योंकि हमेशा आप देखें नतीजे और सेल्स कैसी रहती हैं, हमेशा अपवर्ड मोमेंटम के साथ रहती हैं। सेल्स यहाँ देखें वन एटी टू रही हैं, यहाँ इसके पहले वन थर्टी थ्री थी और उसके पहले वन सेवेंटी सेवन, तो सेल्स में भी वही है, अप डाउन ज़्यादा चल रहा है इसी वजह से। तो यहाँ पे आप देखें कल के दिन अगर स्टॉक कोई मोमेंटम पकड़ेगा, वेल ये तो ड्रॉप डाउन हो गया एक दिन का, क्योंकि कल मार्केट फॉल हुआ तो ये क्रैश हुआ था। आज रिकवरी हुई है, ठीक ठाक रिकवरी हुई है, ज़्यादा नहीं कह सकते। फोर नाइनटीन के आसपास यहाँ आज अपन को सेलर्स देखने को मिल गए, तो ये हो गए अपने सेलर्स। अब कल स्टॉक के नतीजे हैं तो अनइवन रहेगा स्टॉक, कुछ नहीं कहा जा सकता, वॉलेटाइल भी रह सकता है। तो अगर आपका जितना भी, भी बाइंग है उसके अगर आप करीब पहुंच रहे हैं या बुलिश मश दिख रही है और नतीजे अगर अच्छे आते हैं तो फिर आप इसमें प्रॉफिट बुक करके निकल जाइए, क्योंकि इसलिए क्योंकि कोई भरोसा नहीं है ऐसे स्टॉक्स का और अभी इतनी बड़ी कंपनी नहीं है। आप देखें तो फोर्टीन हंड्रेड सी आर का ही मार्केट कैप है कंपनी का, और चार्ट भी उतना आप देखें तो कंसिस्टेंटली यहाँ से फॉल कर रहा है। ट्वेंटी थ्री मार्च से स्टॉक में फॉल दिख रही है, जबकि ये वो पीरियड है जब निफ्टी अठारह हज़ार से बाईस हज़ार कैप्चर कर गया, बट स्टॉक ये अभी भी नीचे जा रहा है, कोई बड़ी इसमें डेवलपमेंट देखने को नहीं मिली। तो यहाँ पे थोड़ी सावधानी इसीलिए आपको बरतनी होगी। बात करते हैं कि कल के दिन क्या टारगेट्स रहेंगे। अगर ऊपर चलता है तो पहला हर्डल रहेगा अपना 425 as it is psychological level as well. तो ये हो गया अपना यहाँ कहीं पे 425 हो गया। फिर ऊपर की दिशा अगर यहाँ से जब पकड़ेंगे तो फिर आप देखें 425 सस्टेन हो जाता है, तब फिर अपना 430 ये कुछ इन्हीं कैंडल्स के साथ साथ ऊपर जाएगा, क्योंकि सडनली तो नहीं भाग सकता है। अब ये तो हुई ऊपर की बात। कल एक चांस और बन सकता है कि स्टॉक यहाँ से अगर ये सपोर्ट तोड़ने की कोशिश करे, क्योंकि मार्केट के रिजल्ट सॉरी स्टॉक के रिजल्ट हैं, तो अगर ये ब्रेक करता है तो यहाँ कहीं मिल सकता है स्टॉक। 400 का लेवल टूटेगा तो 392 का सपोर्ट फिर यही है। तो यहाँ भी आपको नज़र रखनी होगी, क्योंकि एक बार अगर सपोर्ट टूट जाता है तो फिर दिक्कत होगी। और अगर नतीजे बिगड़ रहे हैं स्टॉक के तो और ये सपोर्ट अगर ब्रेक हो रहा है 392 तो फिर आप सोच लीजिए कि स्टॉक फिर लंबे समय के लिए साइडवेज होने वाला है, क्योंकि already stock drop down position पे चल रहा है। और अगर 392 का सपोर्ट ब्रेक हो जाएगा तो फिर आपको कहाँ दिख रहा है, यहाँ कोई ये सपोर्ट आएंगे अपने 388, ये तो पूरा चैनल टूट गया ना, तो चैनल टूट गया फिर चैनल के में वापसी आने में भी समय लगेगा और आपका पैसा फंस जाएगा। तो इसमें थोड़ी सावधानी बरतिएगा। ये छोटे स्टॉक वैसे स्टॉक हैं कि स्टॉक में ना एक बड़ा मोमेंटम आता है, ये देख सकते हैं आप यहाँ पे बड़ा मोमेंटम आया, ऑपरेटर ड्रिवन हुआ यहाँ पे, और फिर बड़ा फॉल, ट्रेंड लाइन की हर्डल फेस करी, सारा यहाँ पे स्टॉप लॉस हंटिंग हुई है और बड़ा फॉल बनती हुई नजर आई है। यहाँ पे भी देखें ये कितनी बड़ी कैंडल बनती हुई नजर आई यहाँ पे, क्यों बनी? क्योंकि यहाँ पे ऑपरेटर ड्रिवन था, बड़ा फॉल आया, एक ही दिन में यहाँ तक ले गए, जितने रिटेलर्स थे ट्रैप हुए यहाँ तक, और यहाँ सेल ऑफ किया सटाक नीचे। तो ऐसे स्टॉक से थोड़ा बच के रहिए। अगर कभी अभी अभी आपको इन्वेस्टमेंट बनाना है किसी स्टॉक में तो रेलवेज़ के स्टॉक पे फोकस करिए। I R F C, R V N L, RITES हो गया, इसके बाद आपका जितना भी ये पी एफ सी है, पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन, ये अच्छा आया, रैक लिमिटेड के नतीजे अच्छे रहे, यानी कि इनका ग्रोथ बहुत अच्छा है आने वाले दिनों में, पोटेंशियल बहुत प्यारा आने वाला है। सतलज जल विद्युत निगम लिमिटेड हो गया, ये अच्छे चलने वाले हैं, तो वहाँ आप थोड़ा फोकस करिए, ऐसे स्टॉक्स को थोड़ा अवॉइड करके रखिए। तो होपफुली यहाँ मैंने सारी चीज़ें क्लियर कर दी, सपोर्ट रेजिस्टेंस बता दिए, वीक पॉइंट इसका इसके नीचे ही होगा 392 के बाद अगर जाता है 400 as a strong support hold करके रखें जब तक इट्स वेल एंड गुड। ऊपर की दिशा आपको पता ही दी है, जाएगा तो इन्हीं लेवल्स के ऊपर जाएगा और ज़्यादा जा नहीं पाएगा, क्योंकि स्टॉक में वो सारी चीज़ें नतीजों पर डिपेंड करती है। नतीजे अच्छे आएंगे तो फिर स्टॉक यहाँ तक जाने की दम रखेगा, वो कब तक जाएगा वो भी नहीं कहा जा सकता है। तो वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.